4u Online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर ctet से रिलेटेड जो एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने जा रहे हैं, बहुत सारे कैंडिडेट्स की क्वेरीज हैं जिनको यहाँ पर हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करें तो अभी इसका जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है ctet दिसंबर 2022 का, वो जारी किया जा चुका है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको फॉर्म फिल करने से पहले सब चीज़ें पता होनी चाहिए। पहली क्या है कि जो एप्लीकेशन फॉर्म है 31 तारीख से स्टार्ट हो गए हैं और जो लास्ट डेट है वो 24 नवंबर। कुछ बच्चे क्या करते हैं, जो लास्ट डेट होती है उस टाइम पर अपना फॉर्म फिल करते हैं। होता क्या है, उस टाइम पर ना तो उनको सेंटर अलॉट होगा, क्योंकि इस बार क्या है, पहले आओ पहले पाओ, यानी कि जो पहले आप जो बच्चे फॉर्म फिल करेंगे उनको वो सेंटर पहले दिया जाएगा और बाकायदा बताया जाएगा कि कौन से सेंटर पे कितने मतलब, अ, कैंडिडेट बैठने वाले हैं या कितनी सीटें खाली हैं। अगर वो सेंटर फॉर्म फिल हो गया, पहले ही बच्चे भर गए, तो आपको हो सकता है वो सेंटर ना मिले, हो सकता है दूसरा सेंटर दिया जाए। इसलिए जितना जल्दी हो सके अपना एप्लीकेशन जो फॉर्म है उसको फिल कर लें। दूसरी चीज़ क्या है कि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ctet नोटिफिकेशन जो आया है उसमें एलिजिबिलिटी से संबंधित कुछ भी नहीं दिया गया है, बल्कि ये कहा गया है कि जो एनसीटी है उसके आधार पर आपकी जो है एलिजिबिलिटी मानी जाएगी। अब एनसी, एनसीटीई की तरफ से भी जो गैजेट आया है उसमें भी प्रॉपर क्लियर तरीके से कुछ भी नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर एक कन्फ्यूज़न आती है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप मान लीजिए ctet क्वालिफाई भी करते हैं तो भी अगर आप टीचर बनने जा रहे हैं तो कुछ ऐसे नॉर्म्स भी हो सकते हैं हिडन जो आपको पता ना हो, जो कि आपको धीरे धीरे आगे बताए जाएँ। ठीक है, तो एलिजिबिलिटी कौन डिसाइड करेगा, ctet वाले डिसाइड नहीं करेंगे, आपका एनसीटीई के आधार पर करेगा अगर आप जॉब लेना चाहते हैं, क्योंकि एनसीटीई की जो गजट में निकलता है जो एलिजिबिलिटी नॉर्म्स, उसी के ही आधार पर आपको जॉब मिलती है, ना कि यहाँ पर ctet. यानी ctet क्वालिफाई अगर आप कर रहे हो तो वो एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो हो गया, बट अगर आप टीचर बनने जा रहे हो तो एनसीटीई के नॉर्म्स को पहले माना जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ है कि वैलिडिटी कितनी रहती है ctet पास होने की, तो वैधता आजीवन होती है, यानी लाइफ टाइम की वैलिडिटी होती है, आपको दोबारा ctet देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन मान लीजिए आपका स्कोर कम रह गया है तो क्या करना है कि अगर आपका स्कोर कम रह गया है तो आप दोबारा ctet दे सकते हो। ठीक है, कितनी बार भी दे सकते हो और उतनी बार आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, इसकी कोई एज लिमिट नहीं है। दूसरी चीज़, आपको कितने मार्क्स लाने होंगे, यहाँ पर 90 अंक अर्थात 60% लाना आपको ज़रूरी होगा अगर आप चाहते हो ctet क्वालिफाई करना। S C, S T, O B C अक्षमता वाले व्यक्तियों को 5% की छूट मिलेगी। एग्जाम सेंटर में पहले आओ पहले पाओ के आधार पर सेंटर आवंटित यानी, अ, अ, बताए जाएंगे, सेंटर दिए जाएंगे। जो पहले फॉर्म भरेगा उसको पहली प्रायोरिटी दी जाएगी। ज़रूरी नहीं है कि आपको अगर आपने लेट कर दिया तो आपको आपका पसंद का जो सेंटर है या पास का सेंटर है वो दिया जाए, इसीलिए जल्दी आवेदन करें, नहीं तो एग्ज़ाम सेंटर दूर भी दिया जा सकता है। ऑनलाइन आवेदन करने से पहले सारी जानकारी आप पढ़ लें। ऑनलाइन आवेदन में गलती ना करें, अगर गलती हो जाती है इन केस आप ध्यान से करिए, लेकिन अगर हो भी जाती है तो करेक्शन विंडो आपकी सिर्फ एक बार ओपन होगी, जो कि 28 नवंबर से 3 दिसंबर के बीच रहेगी।
उसके बाद हम बात करें कितने मार्क्स लाने ज़रूरी हैं, 90 मार्क्स लाने ज़रूरी हैं। अपीयरिंग वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, बिल्कुल कर सकते हैं उसके, क्योंकि एनसीटीई ने भी ये चीज़ माना है कि यस अपीयरिंग वालों को ये चीज़ यहाँ पर फिल करनी है, तो यहाँ पर कर सकते हैं। जो पेपर टू है, पेपर टू के लिए बीएड होना ज़रूरी है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि क्या पढ़ाई करें, तो एनसीईआरटी से रिलेटेड जो बुक्स हैं थ्री से फाइव तक, जिसमें कि ईवीएस और मैथमेटिक्स आता है, उसको पढ़ लीजिए। प्रीवियस ईयर पेपर्स तो बहुत ही ज़रूरी हैं, क्योंकि इससे बढ़िया प्रैक्टिस किसी चीज़ से नहीं हो सकती। और अगर एक्सप्लेनेशन के साथ आप उसको पढ़ते हैं देन बहुत ही मतलब ऐसी चीज़ें हो जाती हैं कि वो चीज़ें दोबारा पूछी जा सकती हैं। इसलिए जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर हैं, चाहे आपका पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो, वो चीज़ें ज़रूर रिपीट होंगी। लेवल टू की अगर हम बात करें बुक छः से आठ तक की, जिसमें साइंस, मैथमेटिक्स, सामाजिक विज्ञान वाले, सोशल साइंस, हिंदी, संस्कृत भी आप पढ़ सकते हैं। बाकी टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं हमारा, जहां पर हमने ऑलरेडी वहां पे काफ़ी कंटेंट प्रोवाइड किया है, यानी स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड किया हुआ है। आप लोग डायरेक्टली वहां से भी अपनी तैयारी कर सकते हो, क्योंकि सारे के सारे जो कैंडिडेट हमारे साथ जुड़े हैं वो ctet वाले हैं। कई कंफ्यूजन ऐसी होती हैं जो आप किसी से डिस्कस नहीं कर सकते हो। मान लीजिए कोई क्वेरी है, देन क्या कर सकते हो, एटलीस्ट आप लोग आपस में डिस्कस कर सकते हो। तो हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें क्या है, आप आपस में डिस्कस कर सकते हो, क्वेरी जो नहीं समझ में आएगी उसको मैं डायरेक्टली देखूंगी, ठीक है। बाकी साइकोलॉजी, पेडागोजी को भी आपको सीडीपी तैयार करना ही करना है। और बाकी आपका जो पेपर होगा वो आपका बिलिंगुअल होगा, यानी हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। जैसे मान लीजिए आपका सीडीपी के क्वेश्चन आते हैं तो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में दिखाई देंगे। अदरवाइज अगर मान लीजिए आपका लैंग्वेज है, मान लीजिए लैंग्वेज में आपने हिंदी सेलेक्ट किया है तो वहाँ पे आपको हिंदी ही दिखेगा, या आपने इंग्लिश सेलेक्ट किया है तो वहाँ पे हिंदी दिखेगा। अदरवाइज जो पूरा पेपर है आपको हिंदी और इंग्लिश में दिखाई देने वाला है। लैंग्वेज वन थोड़ी आसान आती है, और अगर हम बात करें लैंग्वेज टू जो आती है वो थोड़ी सी आपकी डिफ़िकल्टी हो सकती है, बट फिर भी अगर आप अच्छे से तैयारी करें, अगर आप पी वाई क्यू तैयार करें यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से, तो काफ़ी हद तक आपको चीज़ें क्लियर भी हो जाएंगी, जो कि ऑलरेडी हमारे टेलीग्राम पर भी मैंने अवेलेबल करा दिए हैं, वेबसाइट पर भी अवेलेबल करा दिए हैं, तो जल्दी से ज्वाइन कर लें। बाकी और कोई क्वेरी होती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को जाने से पहले लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.